Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि कर्नाटका में Hanuman Chalisa चलाने पर जो शांति दूतों ने विवाद किया, जो हंगामा मचाया, उसी मुद्दे पे आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Shaila Khan को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील दबंग Nazia khan जी, जो कि अपना बेबाक और दमदार रिएक्शन देंगी इसी मुद्दे पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।
कि अब नवरात्रि में भी अजान नहीं होने देंगे, अब दुर्गा पूजा में भी अजान नहीं होने देंगे, अब गणेश चतुर्थी में भी अजान नहीं होने देंगे, अब शिव पूजा में भी अजान नहीं होने देंगे और अब होली में भी अजान नहीं होने देंगे।
अच्छा।
इस राम राज, इस नए भारत में अल्लाह के जो स्लीपर सेल बन करके बैठे हैं और जो मुगल के स्लीपर सेल बन करके बैठे हैं, उनको मुंह तोड़ जवाब देने को हम तैयार हैं। क्योंकि मुसलमानों को शिक्षित होना नहीं है। मुसलमानों को जंगजू, लफंदर, लुंगीबाज, लुंगी के अंदर चड्डी ना पहनने वाला और अपने पैंट का जिप खुला रखना, अपने पजामे का नाड़ा खुला रखना और जैसे जैसे सनातनी लड़कियां दिखाई दे उनके साथ बलात्कार करना, लव जिहाद करना, गला रेतना, यही उनको आता है। उनको इसी में मजा मिलता है, उनको यही चीजें ही अट्रैक्ट करती हैं। और इसीलिए मौलवी साहब हर वक्त बताते रहते हैं, चाचा मर जाए तो चाची से शादी कर लो, मामा मर जाए तो मामी से शादी कर लो, खालू मर जाए तो खाला से शादी कर लो, मम्मी की बहन दूर की है तो उससे भी शादी कर लो। मतलब अश्लीलता का नंगा नाच सुनते रहो और सुनाते रहो। मुसलमान ढूंढेगा, खोजेगा टुकड़ा टुकड़ा गैंग। हिंदू मिल जाए तो मारेंगे, क्रिश्चियन मिल जाए तो मारेंगे, यहूदी मिल जाए तो मारेंगे, पारसी मिल जाए तो मारेंगे, सिख मिल जाए तो मारेंगे, बौद्ध मिल जाए तो मारेंगे, जैन मिल जाए तो मारेंगे, और अगर कोई नहीं मिलेगा तो बहत्तर फिरका आपस में एक दूसरे को मारेगा। जब कोई नहीं मिलता है तो सुन्नी शिया को मारता है, सुन्नी देवबंदी को मारता है, सुन्नी वहाबी को मार, मारता है, सुन्नी बरेलवी को मारता है।
अफ़सोस से कहना पड़ा।
क्यों मारता है भैया? मतलब तुम्हारे नेचर में मारना काटना है। तुम अपने नेचर में ये बसा चुके हो कि अगर कोई दूसरे धर्म का मिला तो उसको तो पहले काट के गिराएंगे और अगर नहीं मिला तो फिर शिया सुन्नी आपस में लड़ेंगे। और ये मुसलमानों को ए पी जे कलाम नहीं चाहिए, तारिक फतेह नहीं चाहिए, नाजिया इलाही खान नहीं चाहिए, मुसलमानों को मेमन चाहिए, अफजल गुरु चाहिए, हाफिज सईद चाहिए, लश्कर तैयबा चाहिए, यासिन मलिक चाहिए मुसलमानों को, वो उसको फॉलो करते हैं।
अफ़सोस है। जी।
भारत के मुसलमान जब तक अपने दिमाग का पट्टा नहीं खोलेंगे और भारत की तरक्की में खुद की तरक्की को नहीं ढूंढेंगे तो अब हमें कट्टर होना पड़ेगा।
जी। हुँ, जी।
ये जो पत्थर लेकर के चलने वाले हाथ हैं, इनके सामने हमें कट्टर होकर के सामने आना पड़ेगा और मुंह तोड़ जवाब देना पड़ेगा, तब जाकर के इनको बात समझ में आएगी। अब अब सनातन धर्मा जो है ना वो जाग चुका है, ये जरूर दिखाया। अगर मुसलमान ये सोच रहा है कि वो कुत्ते की झुंड झुंड की तरह एक साथ आकर के किसी भी एक व्यक्ति सनातनी को उसको उसको भजन कीर्तन में रोक करके उसको मारपीट कर सकता है, तो ये अपनी गैदरिंग, अपनी मेजोरिटी दिखा करके बताएं कि देखो हम पढ़ेंगे Hanuman Chalisa.
एक शॉपकीपर छह बजे के करीब Hanuman Chalisa अपने दुकान में बजा रहा था और छह मुसलमान आए और उससे पहले बहस की और फिर उसको बहुत बुरी तरह मारा पीटा। आ, वीडियो जो है आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रही है। निहायत अफसोसनाक वाक़या है। इसके ऊपर जो इंडिया के जो हिंदूज कम्युनिटी है उनका बड़ा ही अग्रेसिव किस्म का रिएक्शन आया है। आज शटर डाउन हड़ताल है उस एरिया में और लोग जुलूस के जुलूस वहां पर पहुंचे और हनुमान चालीसा पे वो इस जुलूस को निकालेंगे। नाज़िया इलाही खान एक बहुत ज़्यादा वोकल वॉइस है भारत की और हमेशा इन्होंने मुसलमानों का पक्ष रखा है और सनातनियों को अप्रिशिएट किया है। लेकिन आज जो सिचुएशन है बिल्कुल पाकिस्तान जैसी है कि यहाँ पर हिंदू पूजा नहीं कर सकते, हिंदू मंदिर नहीं जा सकते। तो क्या अब भारत में भी हिंदुओं के ऊपर मजहबी रिस्ट्रिक्शंस लागू होंगी? Welcome ma'am, आपका हमारे शो पर बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you so much. और शैला, मेरी तरफ से पा, पाकिस्तान के सभी लोगों को रमजान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और बहुत अच्छा टॉपिक आपने मुझे दिया है, मैं शुक्रगुजार हूँ आपकी।
Thank you.
और पिछले तीन दिन से मैं बहुत गुस्से में हूँ, बहुत ज्यादा गुस्से में हूँ, क्योंकि भारत की सुरक्षा के लिए हिंदू और सिख जवान और सेना बन करके बॉर्डर पर गोली खाते हैं, और ये लफंदर और ये लौंडे मुसलमान के इनको आंखें दिखाते हैं जो भारत की सुरक्षा करने के लिए गोली खाने से भी पीछे नहीं हटते।
हम्म।
मैं कहना चाहूंगी कि जिन लफंदरों ने ये कहा है बेंगलुरु के उस नौजवान हिंदू नौजवान को कि भजन कीर्तन बंद कर, रमजान है और रमजान में तेरा भजन कीर्तन नहीं चलेगा, तो आपके चैनल के माध्यम से मैं बता देना चाहती हूं कि अब नवरात्रि में भी अजान नहीं होने देंगे, अब दुर्गा पूजा में भी अजान नहीं होने देंगे, अब गणेश चतुर्थी में भी अजान नहीं होने देंगे, अब शिव पूजा में भी अजान नहीं होने देंगे और अब होली में भी अजान नहीं होने देंगे।
अच्छा।
इस राम राज, इस नए भारत में अल्लाह के जो स्लीपर सेल बन करके बैठे हैं और जो मुगल के स्लीपर सेल बन करके बैठे हैं, उनको मुंह तोड़ जवाब देने को हम तैयार हैं। हम तो तैयार हैं और मैं तो बिल्कुल तैयार हूं। भारत और भारत के वासियों के दिल से, दिल में मुगल को भरना और भगवान को मिटाना, ये बहुत बुरा और बहुत गंदा स्ट्रैटेजी चलता चला जा रहा था। तलवार दिखा करके सनातनियों को शलवार पहनाना और तलवार दिखा करके सनातनी बेटियों का शलवार उतारना, ये भी मुसलमानों की बहुत भद्दी और गंदी स्ट्रैटेजी भारत के अंदर चल रही थी और चल रही है।
अकबर और औरंगजेब रोड नाम रख लेने से क्या भगत सिंह जी की मोहब्बत हमारे दिल से मिटा दी गई? क्या अब हम विनोई बादल दिनेश जी को, क्या हम शिवाजी महाराज को, क्या हम अशोका अशोका जी को क्या हम भूल गए हैं? नहीं भूले हैं। तुम तुगलक रोड बनाओगे, तुम शाहजहां रोड बनाओगे, तुम अकबर रोड बनाओगे, तुम औरंगजेब रोड बनाओगे, हम क्या भगत सिंह जी को भूल जाएंगे? हम तो नहीं भूलेंगे। अब बात आती है कि हमारे राम मंदिर के साथ कई मंदिरों पर बाबर और औरंगजेब ने बहुत कहर ढाए, बहुत कहर ढाए, लेकिन उसके बावजूद भी क्या भगवान राम की आस्था हमारे दिल से कोई मिटा पाया? साढ़े पांच सौ साल के बाद भी राम मंदिर बनी, प्राण प्रतिष्ठा हुआ और पूरी दुनिया ने उस राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन और दिवाली से बढ़कर दिवाली मनाई। मैं पूछना चाहती हूं कि आखिर वो कौन सा कुरान का पन्ना और वो कौन से चीजों को लोग मान, मुसलमान मान रहे हैं जो हिंदुओं के आंखों में आंखें डाल करके ये कहते हैं कि रमजान है बेटा, अभी भजन मत गा, तो तुम भी नमाज, तुमको भी इस भारत की धरती पर नमाज नहीं पढ़ने देंगे, तुमको भी इस भारत की धरती पर मिलाद न, मिलाद नहीं करने देंगे, तुमको भी इस भारत की धरती पर खुतबा नहीं पढ़ने देंगे, तुमको भी इस भारत की धरती पर ये जो खुतबा के दौरान जो अश्लीलता का नंगा नाच होता है इसको नहीं चलने देंगे लाउड स्पीकर पर। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा में नमाज पढ़ा करते थे तो क्या लाउड स्पीकर पर पढ़ा करते थे? बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जब अपने घर पर मुसल्ला बिछा करके नमाज पढ़ा करती थी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जब नमाज पढ़ा करते थे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब नमाज पढ़ा करते थे, तो क्या रोड के बीच में जाकर के नमाज पढ़ा करते थे? तो ये नंगा नाच किसका किसके किसके बारे में सिखा रहे हो?
नहीं।
कहने को मुसलमान कहता है भारत से लेकर के पाकिस्तान तक के वो सुन्नत रसूल को मानता है, वो सुन्नत रसूल की पाबंदियों पर चलता है, वो सुन्नत रसूल के आगे अपने घुटने टेकता है, पर सुन्नत रसूल प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कहते थे कि उनको हिंद की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, उनको हिंद की हवाओं से वो बहुत मुतास्सर होते हैं। तो आप ये जो जितने भी भारत और पाकिस्तान के मुसलमान हैं, मुझे लगता है ये इब्राहिमा की फौज है, क्योंकि सूरह अल अनबिया वर्सेस सिक्सटी थ्री में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही बुतों को तोड़ रहे थे।
ये तो आपने ठीक कहा कि बुतों को तोड़ना और इस्लाम की शुरुआत इसी तरह होती है, लेकिन नाज़िया जी इस मामले में एक चीज़ है जो बड़ी वर्स्ट हुई है। जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भारत के अंदर सब हमें हमने देखा है मिलजुल के रहते हैं और यही जो कल्चर है भारत का उसको पूरी दुनिया में एक खास मकाम दे रहा है। मुसलमान नमाज पढ़ने जाते हैं, मुसलमान ईदगाहों में जाते हैं, लेकिन एक सनातनी अपनी दुकान में भजन नहीं बजा सकता, भजन गा नहीं सकता और उसको मारा भी है, सी सी टी वी फुटेज भी आई है। एक तरफ तो मुसलमानों के लिए पाकिस्तान आवाज उठाता है कि भाई भारत का मुसलमान सेम नहीं है। अब जहाँ पे हिंदुओं पर इस तरह के रिएक्शंस आ रहे हैं मुसलमान कम्युनिटी की तरफ से, अब बाकी मुसलमानों का इस पे क्या रिएक्शन है, क्योंकि जुल्म तो उनके साथ भी हो रहा है।
जुल्म सिर्फ और सिर्फ उनके साथ ही हो रहे हैं, हमारे सनातनी भाई बहनों के साथ ही हो रहे हैं और ये लफंदर मुसलमान कर रहे हैं।
अच्छा,
और उसको मैं आपको सीरीज से बता देती हूँ, बुलेट पॉइंट करके बता देती हूँ। सोलह सौ पैंसठ में पहली बार औरंगजेब ने होली दिवाली बैन करवा दी थी भारत।
ठीक,
सोलह सौ छियासठ में यमुना के घाटों पर शमशान और अंतिम संस्कार हिंदुओं के बंद करवाए थे मुगलों ने। सोलह सौ छियासठ में केशव मंदिर के सभी दीवारों को तोड़ने का फरमान दिया था औरंगजेब ने। सोलह सौ उनसठ में औरंगजेब ने सभी मंदिरों, पाठशालाओं और गुरुकुल को बंद करने का मात्र सात दिन का फरमान दिया था कि सात दिन में सब बंद हो जाना चाहिए। सोलह सौ सत्तर में औरंगजेब ने मथुरा के मंदिर को तोड़ा और खास फरमान दिया कि जितनी भी मूर्तियां हैं उसको जलाओ।
अच्छा,
हीरा जवाहरात मुगलों ने लूटा और जो मंदिरें जलाने के बाद भी बच गई उसको बेगम साहब की मस्जिद के सीढ़ियों पर दफनाया गया ताकि नमाजी उन, उस पर पैर रख करके आना जाना करे। ये किया है। और बाद में मथुरा का नाम उन्होंने इस्लामाबाद रख दिया। ये हुआ है।
हाँ,
अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि एक बहुत बड़े ऑथर हैं, बहुत बड़े, मार्क टेले। आप गूगल में सर्च कीजिएगा, उनकी किताब जरूर पढ़िए।
हम्म,
मैं आपको भी सजेस्ट करूंगी क्योंकि आप पाकिस्तान की युवा हैं और आप आपको मैंने कई बार देखा है कि आप फैक्ट पर बात करती हैं, आप साइंस पर बात करती हैं और जिसकी वजह से आपके ऊपर अटैक भी होता है, आपके आपके ऊपर बहुत अभद्र टिप्पणियां भी होती हैं।
हम्म, हम्म,
तो मैं आपको बोलूंगी कि आप मार्क टेले की आप किताब पढ़िए जिसमें उन्होंने, बहुत बड़े पत्रकार हैं और दो हज़ार उन्नीस की उनकी एक किताब है जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि मेरे तीन साल इस किताब को लिखने से पहले मैं तीन साल भारत में रहा और रहने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि भाई भारत में बहत्तर फिरका जितना सीना चौड़ा करके रह रहा है उतना ज्यादा खुशनसीब तो पाकिस्तान और मुस्लिम देशों का भी मुसलमान नहीं है।
ओ,
और उसकी जिंदा मिसाल मैं अभी आपको दे देती हूँ, एयर स्ट्राइक आपके यहाँ अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान के बीच में हो रहा है।
जी,
मुसलमानों की एक हरकत है शैला, जो आप आप मेरी बात को आपको मानना पड़ेगा। मुसलमान ढूंढेगा, खोजेगा टुकड़ा टुकड़ा गैंग, हिंदू मिल जाए तो मारेंगे, क्रिश्चियन मिल जाए तो मारेंगे, यहूदी मिल जाए तो मारेंगे, पारसी मिल जाए तो मारेंगे, सिख मिल जाए तो मारेंगे, बौद्ध मिल जाए तो मारेंगे, जैन मिल जाए तो मारेंगे, और अगर कोई नहीं मिलेगा तो बहत्तर फिरका आपस में एक दूसरे को मारेगा। जब कोई नहीं मिलता है तो सुन्नी शिया को मारता है, सुन्नी देवबंदी को मारता है, सुन्नी वहाबी को मार, मारता है, सुन्नी बरेलवी को मारता है।
अफसोस से कहना पड़ा।
क्यों मारता है भैया? मतलब तुम्हारे नेचर में मारना काटना है। तुम अपने नेचर में ये बसा चुके हो कि अगर कोई दूसरे धर्म का मिला तो उसको तो पहले काट के गिराएंगे और अगर नहीं मिला तो फिर शिया सुन्नी आपस में लड़ेंगे। और ये फैक्ट है, ये फैक्ट है, क्योंकि आपके पाकिस्तान में शियाओं की मस्जिदें नहीं बची, वहाबियों की मस्जिदें नहीं बची, बरेलवियों की मस्जिदें नहीं बची, इमामबाड़े शिया के नहीं बचे, क्योंकि शिया का विश्वास इमामबाड़ों पर है। और और मुहर्रम में इमामबाड़े में जाकर के वो लोग पूरा का पूरा नात और और, और पूरा वो गाते हैं, नात वगैरह गाते हैं, जिसमें कई नात जो है वो मुझे भी याद है, जो रोजे अजल पैमा किए दुनिया में मुसलमान भूल गए, ऐसे नातों को वहां पर पढ़ा जाता है।
मातम वगैरह करते हैं। हम्म, हम्म।
तो इमाम।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें नाज़िया खान जी ने इन शांति दूतों से लेके मजहब के ठेकेदारों को जम के उधेड़ के रख दिया। और नाज़िया खान जी ने यह भी कहा कि अगर रमजान में Hanuman Chalisa नहीं चलेगी तो फिर नवरात्रे हो चाहे फिर दुर्गा पूजा हो तो फिर अजान भी नहीं बजेगी। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो अगर पसंद आई है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।